आज हम ग्रामीण विकास एवं समाज, सामाजिक परिवेश में अन जनजातीय वितरण के बारे में पढ़ेंगे। पृथ्वी पर मानव जीवन। पृथ्वी पर मानव जीवन आज से लगभग 3.41 अरब वर्ष तीन दशमलव चार एक अरब वर्ष पूर्व आर्कियोजोइक इरा में पृथ्वी पर मानव की उत्पत्ति मानी जाती है, जबकि हमारे निकटतम मानव पूर्वजों की उत्पत्ति आज से लगभग ग्यारह हज़ार सात सौ ईसा पूर्व पूर्वी अफ्रीका महाद्वीप में होलोसीन इपोक या होलोसीन युग में हुई थी। हमारा निकटतम मानव पूर्वज क्रो-मैग्नॉन है, जिसे जिससे हमारे मानव पूर्वज होमोसेपियन की उत्पत्ति हुई। होमोसेपियंस का शाब्दिक अर्थ होता है बुद्धिमान मानव, अर्थात होमोसेपियन के निकटतम पूर्वज क्रो-मैग्रान मैग्रान की उत्पत्ति हुई थी। भारतीय जनसंख्या में उनकी मानव प्रजातियों का सम्मिश्रण पाया जाता है, जो प्रागैतिहासिक काल के पूर्व से ऐतिहासिक काल तक यदा कदा भारत में प्रवेश करती रही है। मानव संरचना वैज्ञानिकों का विश्व संरचना वैज्ञानिकों का विश्वास है कि भारत में आने वाला सबसे पहला प्रजाति समूह निग्रो था। भारत आने वाला सबसे अंतिम प्रजाति ना, नॉर्डिक है। तत्वशास्त्र के दृष्टिकोण से भारतीय प्रजातियों का सर्वप्रथम वर्गीकरण सर हर्बर्ट रिजले ने 1901 ईस्वी की भारतीय जनगणना में किया था, लेकिन अब इनका वर्गीकरण अमान्य हो गया है। वर्तमान में सर्वमान्य डॉक्टर गुहा द्वारा 1931 ईस्वी की जनगणना रिपोर्ट में प्रस्तुत किया गया था। डॉक्टर गुहा द्वारा किए गए भारतीय प्रजाति वर्गीकरण में उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली मुख्य मानव जनजातियों का विवरण निम्न है। उत्तर प्रदेश की अनुसूचित जनजातियां तथा उनकी स्थिति। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छाछठ पच्चीस के अनुसार जनजातीय से तात्पर्य उन जनजातीय समुदाय अथवा जनजातीय समुदायों के अंशों या समूहों से है जो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बयालीस के तहत अनुसूचित जनजातियों के रूप में माने गए हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 342 के तहत उत्तर प्रदेश में सन सन 2003 से पूर्व केवल दो जनजातियां क्रमशः थारू और बुक्सा को ही अनुसूचित जनजातियों की श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया था, लेकिन सन दो सन सन 2003 में भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश की दस और जनजातियों को अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में सूचीबद्ध किया। इस प्रकार अब उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की कुल संख्या बारह हो गई है। सन 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की कुल आबादी ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तिहत्तर। उल्लेखनीय है कि वर्ष सन दो हज़ार में इनकी आबादी एक लाख सात हज़ार नौ सौ तिरसठ थी। प्रदेश में सन दो हज़ार एक और ग्यारह के दशक में अनुसूचित जनजाति की आबादी में नौ सौ पचास दशमलव छः परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है। जनगणना सन दो हज़ार के ग्यारह के अनुसार प्रदेश की कुल आबादी में ज़ीरो पॉइंट सिक्स परसेंट आबादी अनुसूचित जनजाति की है। जनगणना सन दो हज़ार ग्यारह के अनुसार अनुसूचित जनजाति में लिंगानुपात नौ सौ बावन दर्ज किया गया, जबकि ज़ीरो से छः वर्ष के बच्चों में यह अनुपात नौ सौ चौवालीस वर्ष चौवालीस दर्ज किया गया। राज्य के प्राय सभी जिलों में अनुसूचित जनजाति के व्यक्ति पाए जाते हैं, लेकिन सोनभद्र ज़िले में अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे अधिक है, तीन लाख पचासी हज़ार अट्ठारह है और इसके बाद बलिया का स्थान है। यदि सबसे कम जनजाति ज़िले की बात की जाए तो सबसे कम जनजाति जनसंख्या बागपत ज़िले में। जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक आबादी वाला जनजातीय थारू है। अनुसूचित जाति निवास जनपद थारू प्रदेश के तराई क्षेत्र में खासकर महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती, बहराइच एवं लखीमपुर खीरी जनपद के उत्तरी भाग में, बुक्सा या भौक्स बुक्सा या भोक्सा बिजनौर में, गौड़, धुरिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगौड़, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, देवरिया, मऊ, आजमगढ़, बस्ती, जौनपुर, बलिया, गाजीपुर, वाराणसी, मिर्जापुर, सोनभद्र, खरवार और खैरवार, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, वाराणसी, मिर्जापुर, सोनभद्र, सहरिया, ललितपुर, परहरिया, सोनभद्र, बैगा, सोनभद्र, पंखा पनिका, सोनभद्र तथा मिर्जापुर, अगरिया, सोनभद्र, पठारी, सोनभद्र, चेरो, सोनभद्र और चंदौली, भुइया या भुनिया, सोनभद्र। उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजाति जनजातियाँ एक विवेचन। थारू थारू उत्तर प्रदेश की सबसे प्रमुख जनजाति है। यह उत्तराखंड में नैनीताल, खटीमा एवं सितारगंज तहसील में, उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी, गोंडा, बहराइच, महाराजगंज, गोरखपुर आदि जिलों में थारू जनजाति जाति रहती है। थारू जनजाति के पुरुष हिंदुत्व के प्रतीक के रूप में बड़ी चोटी रखते हैं तथा धोती पहनते हैं। थारू स्त्रियाँ रंगीन लहंगा, ओढ़नी, चोली और बूटेदार कुर्ता पहनती हैं। ये शरीर पर गुदना गुदवाती हैं तथा आभूषण पहनती हैं। थारू जनजाति दिवाली के त्यौहार को शोक के रूप में मनाती है।
थारुओं का भोजन मुख्य रूप से चावल, मछली है। स्त्रियाँ अपने द्वारा मारी गई मारी हुई मछलियाँ खाती हैं, पुरुषों द्वारा स्पर्श की मछलियाँ नहीं खाती। मंदिरों मंदिरा थारुओं का मुख्य पेय है जिसे वे चावल द्वारा स्वयं निर्मित करते हैं तथा उसे जाड़ कहते हैं। भोजन का समय निर्धारित होता है तथा उन्हें समयानुसार निम्नलिखित तीन नामों से जाना जाता है। कलेवा प्रातः प्रातः का नाश्ता, मिझनी मिझनी दोपहर का भोजन और बेटी शाम का भोजन। भारत तथा उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा थारू जनजातियों के सामाजिक और आर्थिक उत्थान हेतु निरंतर प्रयत्नशील है। इस हेतु अनेक योजनाओं को भी प्रारंभ किया गया है। लखीमपुर जनपद में एक महाविद्यालय थारू जनजाति के लड़के लड़कियों को शिक्षा प्रदान करने हेतु स्थापित किया गया है, जहाँ पर बड़ी संख्या में ये शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और उच्च सरकारी पदों पर कार्य कर रहे हैं। शिक्षा के प्रसार में इस जनजाति के लोगों में सांस्कृतिक चेतना का विकास हुआ है। बुक्सा बुक्सा तथा भोक्सा जनजाति उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में छोटी छोटी ग्रामीण बस्तियों में निवास करती है। बुक्सा लोग मुख्यतः हिंदी भाषा बोलते हैं, जिनमें जो लोग लिखना पढ़ना जानते हैं वे देवनागरी लिपि का प्रयोग करते हैं। इनका मुख्य भोजन मछली चावल है। इसके अतिरिक्त ये लोग मक्का व गेहूँ की रोटी और दूध दही का प्रयोग करते हैं। बुक्सा जनजाति में विवाह एक अनुबंध के रूप में होता है। बुक्सा जनजाति में धर्म का पारंपरिक रूप हिंदू धर्म का ही प्रतिरूप होने के कारण ये लोग महादेव, काली माई, दुर्गा, लक्ष्मी, राम कृष्ण की पूजा करते हैं। काशीपुर की चामुंडा देवी सबसे बड़ी देवी मानी जाती हैं। इनके व्रत और त्यौहार हिंदुओं के समान ही होते हैं। खरवार खरवार जनजाति उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में निवास करती है। इसका मूल क्षेत्र बिहार का पलामू और अठारह हजारी क्षेत्र है। खरवार ग्यारहवीं तथा बारहवीं शताब्दी में अपने पूर्ण वैभव को प्राप्त थे। इनका पतन मिर्जापुर के दक्षिणी भाग में चंदेल राजाओं द्वारा सन सन बारह सौ तीन में किए गए आक्रमणों आक्रमणों के उपरांत हुआ। विभिन्न स्थानों पर रहने वाले खरवारों की भाषा और बोली पर स्थानीयता का प्रभाव परिलक्षित होता है। इनकी वाणी में कर्कशता अधिक देखी जाती है तथा किसी शब्द का उच्चारण खींच कर करते हैं। मुख्यतः खरवार जनजाति के लोग अनुनासिक ध्वनियों का प्रयोग अधिक करते हैं। इनमें रे, तोर, मोर, केकर, ओकर आदि शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है। खरवार जनजाति के लोग साधारणतः टेहुन तक धोती बड़ी एवं सर पर पगड़ी पहनते हैं।
खरवार जनजाति मुख्यतः हिंदू धर्म के रीति रिवाजों का पालन करती हैं। खरवार जनजाति लोग मांसाहारी और शाकाहारी दोनों प्रकार के होते हैं। मुख्यतः गेहूं चावल का प्रयोग भोजन में करते हैं, लेकिन उत्सवों के अवसर पर पशुओं का मांस खाते हैं तथा मदिरा पान भी करते हैं। शेर, चीता, भालू, सुअर आदि का शिकार कर उनका मांस खाते हैं। आरंभ में खरवार जनजाति के लोग जंगलों पर आश्रित थे, लेकिन प्रदेश सरकार की वनों की विशेषता सुरक्षा की नीति के कारण, विशेष सुरक्षा नीति के कारण अब इनके लिए वनों की से लकड़ी काटना निषेध कर दिया गया है। अब ये लोग जंगल में दातून पत्ता लकड़ी तक नहीं काट पाते हैं। वर्तमान में न तो इनके पास कृषि भूमि है और न ही कोई उद्योग धंधा, अतः इन्हें मजबूर होकर भिक्षाटन के लिए निकलना पड़ता है। कुछ स्थानों पर ये बंधुआ मजदूरी का भी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। फलस्वरूप इनमें शिक्षा भी नाम मात्र की ही पाई जाती है, क्योंकि अपनी गरीबी के कारण ये अपने बच्चों को विद्यालयों में भेज ही नहीं पाते। माहीगीर माहीगीर चलिए आगे देखते हैं माहीगीर। माहीगीर जनजाति के लोग उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले के नजीबाबाद क्षेत्र में निवास करते हैं। माहीगीर आदिवासी एक विशेष प्रकार की बोली बोलते हैं जो खड़ी बोली से मिलती जुलती है। इन लोगों में शिक्षा का प्रसार बहुत कम हुआ है। इन इस जनजाति के लोगों ने इस्लाम धर्म को अपना लिया है। मस्जिदों का उपयोग नमाज पढ़ने के लिए करते हैं। इन लोगों में सामाजिक भेदभाव तथा ऊंच नीच कम ऊंच नीच कम पाई जाती है। ये मुख्य रूप से जंगली जानवरों का शिकार कर उनके मांस का प्रयोग उदर पूर्ति हेतु करते हैं। माहीगीर का मुख्य व्यवसाय मछली पकड़ना है। अगरिया उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में इनका निवास है। अगरिया जनजाति का जातीय नाम अग्नि से व्युत्पन्न हुआ है। अगरिया अपने को लोहार भी कहते हैं। इस जनजाति का मुख्य व्यवसाय लोहा लौह अयस्क पिघलाना है। बैगा उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जनपद में बैगा जनजाति निवास करती है। बैगा द्रविड़ समुदाय की जनजाति है। बैगा शब्द का शाब्दिक अर्थ पुरोहित होता है। इस कारण बैगा लोगों को पंडा भी कहा जाता है। बैगा नाग बैगा को अपना पूर्वज मानते हैं। बैगा ग्राम पुरोहित होने के साथ साथ ये चिकित्सक भी होते हैं। बैगा जनजाति का मुख्य व्यवसाय कृषि है तथा वनों की उपज पर जीवन यापन करने वाले लोग सरल और भौतिक संस्कृति में जीते हैं। इस तरह मेरे आंसू।